बाल धीरन जी ये इस तरह तो धीरन जी बकरे शायद अपने क्षेत्र में नहीं मिलते हैं ये देखने को।
नहीं ये ये बाहर का बकरा है और ये क्रॉस ब्रीड है ये।
हाँ। अच्छा क्रॉस ब्रीड है।
कुल मिला करके ये गुलाबी नस्ल का है। इसके सींग गुलाबी रहते हैं इसकी आँखें गुलाबी हैं इसके इसके कान गुलाबी हैं हैं और
हाँ थोड़ा सा सिर्फ हम दिखा पाएंगे आँख क्या? हाँ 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 हाँ, ये बाल अंदर आ गए हैं धीरन जी के ये फार्म में बग, ये रात में यहीं रुकती हैं बकरियां?
हाँ रात में यहीं पे रुकती हैं।
अच्छा।
अब ये सर्दी का माहौल है तो तिरपाल लगाया है और इस चारों तरफ़ आप देख सकते हैं यहाँ आपको बदबू नहीं आ रही होगी।
हम्म। नहीं आ- नमस्कार, स्वागत है Janta ka Raj में। मेरा नाम है अवधेश पाल और मैं इस समय मौजूद हूँ हमीरपुर ज़िले के इटौरा ग्राम में हैं, जो धीरन जी बकरी फार्म एक इस तरह का वह एग्जाम्पल सेट किए हैं, उदाहरण समाज में पेश कर रहे हैं कि बकरी फार्म खोलकर भी कैसे आगे बढ़ा जा सकता है। उनसे बात करते हैं। धीरन जी बहुत बहुत स्वागत है Janta ka Raj में।
जी भाई साहब नमस्कार और बहुत बहुत धन्यवाद।
हाँ। हमारे दर्शक धीरन जी यही सबसे पहले मन में यही क्वेश्चन जानना चाहेंगे कि धीरन जी तो कैसे उनकी सफ़र की शुरुआत हुई?
मेरा माहौल है वो पूरे बाहर का है।
जी।
मेरी पढ़ाई पूरी बाहर हुई है उत्तर प्रदेश से बाहर हुई है शहरों में पढ़ाई हुई है।
जी। जी।
एक्चुअली मेरे पिताजी आर्मी में थे और आर्मी में वहीं पे रहता था मैं तो बाहर ही हमारी पढ़ाई हुई थी।
हम्म। चलते चलते धीरन जी बात करते हैं। हाँ। जी।
और मैं पढ़ाई करने के बाद मैंने सोचा कि कुछ जॉब करी जाए तो उसमें मैंने आर्मी ऑफिसर के लिए तैयारी करी।
जी। हम्म। जी। अच्छा।
उसमें दो तीन बार अटेम्प्ट किया, लेकिन जब वहाँ से मुझे कामयाबी नहीं हुई
हम्म। हम्म। और और धीरन जी हाँ। आ जाइए शिवम जी हाँ।
तो फिर मैंने प्राइवेट जॉब करी।
जी।
प्राइवेट जॉब में मैंने देखा कि सब एक्सपीरियंस लिया और उसके बाद प्रभु कृपा से मुझे विदेश जाने के लिए भी सिलेक्शन हुआ।
हम्म। अच्छा।
लेकिन फिर जब मैंने देखा कि अब कहीं जाना नहीं है, क्यों ना हम अपने देश में रह कर के, अपने राज्य में रह कर के कुछ ऐसा काम करें जो किसानों को भी फ़ायदा हो और हर किसी के मन में एक ही उम्मीद रहती है कि अमीर बने। तो वो वो अमीर बनने का रास्ता कैसे निकले, क्या किया जाए, तो उसके लिए फिर मैं गांव वापस आया।
वही हाँ। गांव आ गए वापस हाँ।
हाँ वापस आया, नौकरी छोड़ दी।
नौकरी छोड़ दी। जी।
तो जब वापस आने के बाद आ, मैंने पहला टारगेट ले लिया कि बकरी का फार्म चालू करना है।
जी।
तो घर वालों ने इसका विरोध किया कि बकरी पढ़ लिख करके आपने अच्छी नौकरी भी करी है, पढ़ लिख करके ये जो नीचे लोग काम करते हैं, नीचे लोग का मतलब गरीब व्यक्ति अपना छोटी छोटी जो काम करते हैं, वही काम तुम करोगे पढ़ लिख करके तो फिर क्या अहमियत रह जाएगी पढ़े लिखे और अनपढ़ में।
हाँ।
लेकिन और फिर मैंने कहा एक यही रास्ता है किसान के लिए जहाँ से अमीरी का रास्ता निकल सकता है। चाहे समाज हंसे या मजाक उड़ाए, लेकिन हमने आमदनी लेनी है तो इसी से लेनी है।
हाँ। इसी से लेनी है।
विरोध घर वालों ने किया, समाज वालों ने भी किया, लेकिन हमने एक कदम आगे निकल के फार्म कुल मिला कर के चालू किया।
धीरन जी।
घास फूस का टट्टल लगा करके आप फार्म बनाएं, शेड बना दें।
हम्म।
और फिर जानवरों का चुनाव करने के लिए मैं एक चीज़, जानवरों का चुनाव करने के लिए मैं एक चीज़ ही बताऊंगा कि आपने दलालों से ये नहीं खरीदें बकरी।
शिवम फार्म भी दिखाते रहे आप। हाँ। हम्म। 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 अच्छा।
अगर दलालों से आप ख़रीदेंगे, व्यापारियों से ख़रीदेंगे आप बाहर, तो वो पानी पिली हुई बकरियां आपको देंगे, जो आप लेके आओगे पंद्रह दिन में, दस दिन में मरने का चांस ज़्यादा होता है।
अच्छा। हम्म। हाँ।
किसान आदमी के पास उतना पैसा नहीं होता। एक दो बार वो पकड़ेगा बकरी को, या आप एक दो बार लागत लगाएंगे बकरी के पास, वो घाटे में चला जाएगा, घाटे का सौदा हो जाएगा।
घाटे में चला जाए।
इस कारण बकरी का चुनाव कुल मिलाकर के किसानों से लें, अच्छी नस्ल की बकरियां लें और वहाँ पूछें कितने जानवरों के साथ वो ब्याती हैं और उसकी माँ कैसी थी। ऐसे करके आप चुनाव ले सकते हैं, तब बकरियां आप पालें फार्म में, क्योंकि आपने कटिंग के लिए माल नहीं रख रहे हो, आप पालने के लिए रख रहे हो, तो बकरियां आपकी अच्छी होनी चाहिए।
अच्छा आ जाइए शिवम भैया, कैमरे के पीछे शिवम जी हैं हमारे। और बड़ी अच्छा ये बकरा दिख रहा होगा आपके कैमरे में।
ये
और धीरन जी ये कितनी फुट इसकी हाइट होगी? साढ़े तीन फुट है, चार फुट है, कितना है?
हाँ, साढ़े तीन, चार, साढ़े तीन फुट की है।
हम्म।
आप ये देखें कि यहाँ तक आ रहा है ये।
साढ़े तीन फीट का। हाँ हाँ। आ जाएं धीरन जी इस तरफ से, शिवम जी आ जाएं धीरे इस तरफ मोह दिखा दें थोड़ा। ये देखें बाल धीरन जी, ये इस तरह तो धीरन जी बकरे शायद अपने क्षेत्र में नहीं मिलते हैं ये देखने को।
नहीं, ये ये बाहर का बकरा है और ये क्रॉस ब्रीड है।
हाँ।
ये कुल मिला करके ये गुलाबी नस्ल का है।
अच्छा, क्रॉस ब्रीड।
इसके सींग गुलाबी रहते हैं, इसकी आँखें गुलाबी हैं, इसके इसके कान गुलाबी हैं, हैं और हाँ, इसके पीछे के बाल बड़े होते हैं, ये घुंघरालू एक
हाँ, थोड़ा सा शिवम दिखा पाएंगे आँख क्या? हाँ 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 हाँ, ये बाल बाल भी बहुत है इसके माथे पर। हम्म। अच्छा, ये मतलब पहचान है अगर।
ये पहचान है ये गुलाबी नस्ल की।
हाँ। अच्छा, तो इसको धीरन जी ये समझाइए, इसका नाम इसको क्या बोलेंगे अगर कोई लेना चाहता है किसान तो?
इसको गुलाबी नस्ल के बकरा होता है ये।
ये गुलाब, तो इसकी
हाँ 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 हाँ। ये जमुनापारी बोले जाते हैं गुलाबी में।
जमुनापारी।
जी।
तो इसको धीरन भैया कैसे मतलब इसकी इससे क्रॉस कराते हैं, इनकी इनकी माँ कितने डबल दो बच्चे देते हैं, कैसे रहते हैं?
हाँ, इनके ये देखिए, इनमें एक होता है कि जब जानवर ब्याता है तो अगर उसकी माँ ने दो बच्चों के दिए हैं तो ये दो बच्चों के साथ आया है, तो ज़्यादातर फिर जब क्रॉस करेगा तो उसके उसके यहाँ भी दो बच्चे होंगे।
हम्म। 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 अच्छा। हम्म। दो बच्चे होंगे।
हाँ।
सबसे बेस्ट क्वालिटी धीरन जी हमारे दर्शक कहेंगे कि धीरन जी बेस्ट क्वालिटी बता दें कि सबसे बेस्ट अगर चुनाव करना है क्योंकि बेचने के लिए ही हम लोग व्यापार कर रहे हैं तो मांस में लंबी बकरियां कौन सी ज़्यादा हो जाती हैं बकरियां और मांस किसमें ज़्यादा रहता है?
हाँ। मैं आपको दिखाता हूँ ये।
जी। आ जाएँ शिवम भी। ये देखें छोटे धीरन जी की अभी टोटल कितने जानवर हैं धीरन भैया अपने यहाँ? कितना माल अभी आपने बताया कुछ समय पहले निकाले हैं।
हाँ अभी हमने कुछ माल निकाला है और ये हम दिखाएं, ये है, ये गुजरी है।
हम्म हम्म। जी। अच्छा। ये गुजरी है।
हाँ।
ये थोड़ा सा शिवम भैया दिखाएं इसका मोए नस्ल दिखाएं। ये कान इसका धीरे ऐसे ही रहती है कि कटा फटा है क्या है?
नहीं नहीं, इसका कान ऐसा है कि हमने ये लेके आए थे हम बकरियाँ, तो जो बकरियाँ थे तो किसानों ने अपनी निशानी के लिए वहाँ पे इस तरीके से काम किया था।
हाँ। अच्छा। अच्छा किया।
हमने क्योंकि स्टार्टिंग किया है ये फार्म, स्टार्टिंग फार्म किया है तो आ, हमने भी किसानों से डायरेक्ट लेके आए थे, ये राजस्थान से ही लेके आए थे।
हाँ। जो आपने पहले ही पूर्व में ये बातें बताई हैं कि किसानों से खरीदना है।
जी बिल्कुल, किसानों से ही ख़रीदना है, आपको बीच में दलालों के चक्कर में पड़ना ही नहीं है।
पर नहीं
आठ दस लाख रुपए का इन्वेस्ट हो गया था फार्म वार्म बनाने में, लेबर रूम बनाने में, हमारा ये आठ दस लाख का इन्वेस्ट था।
इन्वेस्ट हुआ था। हाँ।
लेकिन हमने अभी बकरियां निकाली हैं तो हमारा एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा।
जब हाँ। अच्छा।
हमने साढ़े चार लाख रुपए अर्जित कर चुके हैं, साढ़े चार लाख रुपए का अमाउंट,
देखिएगा डेढ़ साल पहले धीरन भैया ने काम की शुरुआत की धीरन जी ने और अभी डेढ़ साल में साढ़े चार लाख का माल निकाल चुके हैं।
साढ़े चार लाख रुपए का। वो भी हमने अभी पाँच छः दिन पहले हमारा सप्लाई हुआ है पूरा माल, पूरा माल गया।
हाँ। पूरा माल गया है। तो अभी थोड़ा इसीलिए कम दिख रहा है। अच्छा धीरन जी ये जो चीज़ें हैं ये खाने का जो उनका देखना है कई दर्शक हमारे देखेंगे तो समझेंगे इसमें खाना जैसे बकरियों को साफ़ सुथरी बहुत रहती है नीचे गिर जाता तो खाती नहीं है इसलिए बनाया जाता है ये।
नहीं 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 जी बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ। लिखा किस तरह से अगर उसका व्यापार में कुछ भी अगर अनुभव रहा है कुछ भी चीज़ें अगर धीरन जी ने सोची हैं तो उसका पहले आप देखें कि किस तरह से ये देखें आप अंदर आ गए हैं धीरन जी के ये फार्म में ये रात में यहीं रुकती हैं बकरियां?
हाँ, रात में यहीं पे रुकती हैं।
अच्छा।
अब ये सर्दी का माहौल है तो तिरपाल लगाया है और इस चारों तरफ आप देख सकते हैं, यहाँ आपको बदबू नहीं आ रही होगी
हम्म। नहीं आ रही है। थोड़ा सा शिवम पूरा आप हमारे ऊपर कैमरा लगा के पूरा सेट आप अपने मन से दिखा सकते हैं आराम से आहिस्ता आहिस्ता दिखा दें। और बिल्कुल नहीं आ रही तो इसमें क्या स्मेल क्यों नहीं आ रही है धीरन जी?
उस साइड। इसके पीछे वैज्ञानिक कारण है।
अच्छा।
हमने ये पूरा खुला इसलिए रखा है, ये आप देख सकते हैं यहाँ ये हमने टाट लगाई हुई है, क्योंकि हवा जो नेचुरल तरीके से ज़्यादातर पूरा पश्चिम चलती है।
हाँ। दिखा दो शिवम जी बड़े धीरे धीरे हाँ। हाँ ये अधिकतर यही चलती है, फिर वो बदलने से हवा अलग चीज़ है, लेकिन ज़्यादातर यही चलती है मौसम पूरा पश्चिम।
हाँ। हाँ हाँ यही हवा चलती है। तो हमने ये ये दिशा रखी हुई है, हमने खोला हुआ है ये शेड ताकि हवा आए और जाए और हमने तीस फुट से ज़्यादा चौड़ाई नहीं की हुई है।
हम्म। अच्छा इसकी चौड़ाई तीस फीट है, तीस फीट है।
हाँ तीस फीट है, तीस फीट।
तो रात में अगर वो उनके लिए कुछ भोजन रखना है धीरन जी तो ये बनी हुई हैं, ये इसी में इनका खाने का ये पक्के सीमेंटेड बना दिए हैं तो इसमें रख देते हैं।
हाँ हाँ हाँ।
देखें बकरियों के लिए धीरन जी ने खाने के लिए कुछ भूसा और धीरन जी ये क्या क्या मतलब खाने में क्या अच्छा रहता है, बकरियां वजन किससे बढ़ता है यही
ये आप हर तरीके का भूसा खाती, ज़्यादातर दलहन वाला, दाल वाला भूसा।
खाती हैं।
दाल जैसे आपके मूंगफली का हो गया और चने का हो गया और आपकी अरहर का हो गया और आपकी मसूर का हो गया, मसरी का बोलते हैं जिसे, ये सब भूसा बहुत अच्छे से चाव से खाती है बकरी।
हम्म। हम्म। हाँ हाँ। बेटा धीरेन्द्र राजपूत हैं हमारे साथ और कैसे बकरी फार्म की शुरुआत की है और कैसे लाखों कमा रहे हैं, वो दिन दूर नहीं जब धीरेन्द्र करोड़ों कमाएंगे और लोगों को भी रोजगार दे रहे हैं और शिक्षा भी दे रहे हैं। तो कैसी लगी बातचीत हमारी, आप देख रहे थे Janta ka Raj और हमारे साथ थे धीरेन्द्र राजपूत जो इटौरा या टूंका धीरेन्द्र जी इटौरा के रहने वाले हैं जो राठ क्षेत्र में पड़ता है।
इटौरा,
एक बिल्कुल एक बार चलते चलते फार्म की बकरियां और दिखा दें।
तहसील राठ।
शुक्रिया, धन्यवाद हमारा पूरा वीडियो देखने के लिए।